हेलो दोस्तों, आज 3 मार्च 2022 के Current affair को डिस्कस करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में आरोग्य वनम का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी रामनाथ कोविंद ने। तो आरोग्य वनम इसका उद्घाटन करा है इंडिया के प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने राष्ट्रपति भवन में। ये जो आरोग्य वनम है इसको डेवलप किया गया है 6.6, अ, एकड़ एरियाज़ में, जिसमें कि, अ, 215 टाइप्स ऑफ मेडिसिनल प्लांट्स शामिल हैं, जैसे कि नीम, तुलसी, बेल, अरंड, अर्जुन एंड अश्वगंधा। अगला क्वेश्चन है, 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में भारत की लेटेस्ट रैंक क्या है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी 120। तो recently centre for science and environment state of India's environment report 2022 जिसको रिलीज़ करा है इंडिया के एनवायरनमेंट मिनिस्टर भूपेंद्र यादव ने। तो इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडिया की रैंक है 120। लास्ट ईयर इंडिया की रैंक थी 117, अ, ऑन 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। तो इंडिया की रैंक, अ, जो 117 से 120 हो गया है, यानी कि 3 पायदान नीचे गिर गया है। इसका मेन कारण है इंडिया के 11 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में बैड परफॉर्मेंस, जिसमें शामिल है zero hunger, good health and wellbeing and gender equality. वहीं पे पाकिस्तान की बात करते हैं तो इसकी रैंक है 129, भूटान की 75, नेपाल 96 एंड बांग्लादेश की 109। ठीक है, तो 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इसको अडॉप्ट किया गया था as a part of 2030 agenda and इसको अडॉप्ट किया गया था 190 United Nations, sorry, 192 United Nations member countries के द्वारा 2015 में। अगला क्वेश्चन है, सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस किस शहर में शुरू की गई है? India's first ambulance for street animals has been launched in which city? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी चेन्नई में। तो इंडिया का पहला एम्बुलेंस स्ट्रीट एनिमल्स के लिए लॉन्च किया गया है तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में एंड इसको लॉन्च करा है ब्लू क्रॉस ऑफ इंडिया, जो कि एक एनिमल वेलफेयर चैरिटी है, एंड फोर पो, जो कि एक इंटरनेशनल एनिमल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है। तो इन दोनों के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, 4 मार्च से कौन सा देश 2022 वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप की मेज़बानी यानी कि उनको होस्ट करेंगे? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी न्यूजीलैंड। तो 2022 के वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप इसको होस्ट किया जाएगा न्यूजीलैंड के द्वारा एंड ये कौन सा एडिशन है? तो ट्वेल्थ एडिशन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सरोजिनी नायडू की पुण्यतिथि यानी कि डेथ एनिवर्सरी कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है 1 मार्च को। तो सरोजिनी नायडू जो कि एक Indian political activist and poet थी, इनका जन्म हैदराबाद में हुआ था एंड इनको नाइटिंगेल ऑफ इंडिया यानी कि भारत कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। ये फर्स्ट वुमेन गवर्नर थी एंड ये सेकेंड वुमेन बनी थी जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने थे 1925 में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में L I C mutual fund के एमडी तथा सीईओ किसे अपॉइंट किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी टी एस रामाकृष्णन। तो टी एस रामाकृष्णन को L I C mutual fund का एमडी तथा सीईओ अपॉइंट किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का अनुच्छेद 80 निम्नलिखित में से किस किस संरचना से संबंधित है? Article 80 of the Constitution of India deals with the composition of which of the following. तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है काउंसिल ऑफ स्टेट्स। तो काउंसिल ऑफ स्टेट्स को राज्यसभा या फिर अपर हाउस के नाम से जानते हैं। तो आर्टिकल 80 में राज्यसभा के कंपोजिशन के बारे में बताया गया है। तो ये भी चर्चा में इसलिए है क्योंकि रिसेंटली चंडीगढ़ म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने आर्टिकल 80 को अमेंड करने के लिए प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है ताकि ये अपना काउंसिलर्स यानी कि पार्षद को राज्यसभा में रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव के रूप में भेज सकें। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, विराट कोहली ने अपना 100 टेस्ट मैच किस देश के खिलाफ खेलेंगे? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी श्रीलंका। तो श्रीलंका के खिलाफ विराट कोहली अपना 100 टेस्ट मैच खेलेंगे। अगला क्वेश्चन है, सागर परिक्रमा का उद्घाटन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी परसोत्तम रूपाला के द्वारा। तो सागर परिक्रमा इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा department of fisheries, ministry of fisheries, animal husbandry and dairying के द्वारा। एंड इसके जो मिनिस्टर है परसोत्तम रूपाला, इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया जाएगा। तो सागर परिक्रमा इसको गुजरात स्टेट से शुरुआत की जाएगी इसका, एंड इसको भारत के सभी coastal states and union territory में इसको कंडक्ट किया जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा दक्षता ब्यूरो यानी कि ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी की स्थापना कब की गई थी? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है 1 मार्च 2002 को। तो रिसेंटली बीईई यानी कि ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी ने अपना 20वां फाउंडेशन डे मनाया है एंड इसकी स्थापना की गई थी 1 मार्च 2002 को अंडर 2001 एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट। इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है मिनिस्ट्री ऑफ पावर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत पे से एमडी एंड डायरेक्टर के रूप में किसने इस्तीफा दे दिया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है अश्नीर ग्रोवर। तो अश्नीर ग्रोवर ने रिसेंटली भारत पे से रिज़ाइन दे दिया है। तो भारत पे ये एक इंडियन फिनटेक कंपनी है, इसकी स्थापना की गई थी 2018 में। इनके फाउंडर है अश्नीर ग्रोवर एंड, अ, शाश्वत नकरानी। ठीक है, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, उड़ान एक मजदूर बच्चे की पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी मिथिलेश तिवारी। तो मिथिलेश तिवारी इन पुस्तक के लेखक, लेखक है जिनका नाम है उड़ान एक मजदूर बच्चे की।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यूरोपियन यूनियन ने स्विफ्ट से कितने रशियन बैंक पर प्रतिबंध लगाया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी सेवन। तो रिसेंटली स्विफ्ट ने सेवन रशियन बैंक पर स्विफ्ट से प्रतिबंध लगाया है। तो स्विफ्ट यानी कि society for world wide inter bank financial telecommunication. ये जो स्विफ्ट है ये एक मेन इंटरनेशनल पेमेंट सिस्टम है, यानी कि अदर अगर आप एक कंट्री से दूसरे कंट्री में ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं तो इसके लिए स्विफ्ट की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो स्विफ्ट का फॉर्मेशन 1973 में हुआ था एंड इसका हेडक्वार्टर है बेल्जियम में।